है दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बताने वाला हूं दोस्तों, आइस के यहाँ पे जो दोस्तों एड्रेस है वो आपको चेंज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसके ऊपर बहुत बड़ा अपडेट आ चुका है। दोस्तों मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बी एन बी स्मार्ट चेन का एड्रेस मैंने यहाँ पे फिल किया है, ये तो सही है। अब मैं यहाँ पे दोस्तों क्लिक करता हूँ तो जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने बी एन बी का ही एड्रेस डाला हुआ है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम आ गई है। दोस्तों प्रॉब्लम ये आ गई है कि अब यहाँ पे जो ओके एक्स को हाईलाइट किया जा रहा था दोस्तों, वहाँ पे हटा करके ट्रस्ट को और मेटामास्क को हाईलाइट किया जा रहा है, जैसा कि आप देख रहे हैं। और उन्होंने साफ-साफ बोल भी दिया, भैया we advise using a self custodial wallet such as MetaMask और ट्रस्ट वॉलेट। दोस्तों कस्टोडियल वॉलेट क्या होता है? डिसेंट्रलाइज्ड वॉलेट होता है, और non custodial wallet centralised exchange होता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ बता दूं मैं आप लोगों को, आपको करना क्या है। देखिए अब मैं देखिए यहाँ पर एड्रेस को लेकर के बात करूंगा एंड यहाँ पर KYC को लेकर के बात करूंगा। तो देखिए एड्रेस की बात थोड़ा सा हम बाद में बात कर लेते हैं। यहाँ पर जितने लोग KYC नहीं हुई है वो लोग हमारे टेलीग्राम पे आ सकते हो, और टेलीग्राम पे जैसे मैं वीडियो को पब्लिक करूँगा वैसे ही यहाँ पे लाइव सेशन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप लोग को आना है, यहीं पे आपकी लाइव KYC करवाई जाती है। मैं भी रहता हूँ और बहुत सारे लोग रहते हैं, अगर मैं चला गया तो आपकी KYC लोग करवा देंगे, बहुत सारे लोग लाइव में जुड़ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लाइव KYC सबकी हो रही है, अब कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है, ठीक है। तो भाई आप लोगों के लिए ना मैं कुछ भी कर सकता हूँ, आप लोगों की वजह से मैं हूँ और आप लोगों की हेल्प करना मेरा काम है। अगर आप लोगों की मदद हेल्प नहीं किया, आपके मुसीबत वक्त में मेरा साथ नहीं हुआ, तो भाई मेरा मतलब क्या हुआ? फिर मेरा यूट्यूबर बनने का कोई मतलब नहीं हुआ कि मैं आपके मुसीबत मुश्किल वक्त में आपके साथ नहीं हूँ, तो फिर मेरा कोई मतलब नहीं है, ठीक है। कोई मतलब नहीं है इस चैनल का, कोई मतलब नहीं है इस यूट्यूबर का, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग आकर के KYC अपनी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर बात करते हैं एड्रेस की, ठीक है। देखिए मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर करना क्या है, इस पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको अब आपको क्या करना है कि डाल देना है अपने मेटामास्क का या फिर ट्रस्ट वॉलेट का एड्रेस। दोस्तों देखिए आपको कैसे डालना है, इसके लिए आपको मेटामास्क एप्लीकेशन को खोल लेना है। मेटामास्क एप्लीकेशन आपके पास तो होगा ही होगा, ठीक है। तो दोस्तों मेरे पास पहले से ही एड्रेस कॉपी है। अब दोस्तों यहाँ पर मेटामास्क में मैं क्या क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ मेटामास्क का, दोस्तों वो इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि दोस्तों मेटामास्क में सबसे बेस्ट जो दोस्तों चीज़ है ना कि यहाँ पर सभी का एड्रेस सेम होता है, इसमें कोई भी चेंज का लफड़ा नहीं होता है। मतलब कि अगर आप ट्रस्ट वॉलेट का यूज करोगे तो वहाँ पर एड्रेस आपको अलग-अलग एड्रेस देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों आप अगर मेटामास्क का यूज करते हैं तो आपको एड्रेस सभी का सेम देखने को मिलेगा, ठीक है। दोस्तों इसीलिए बोल रहा हूँ कि आप अगर यूज करो तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है मेटामास्क, ठीक है। दोस्तों मैं करूँगा मेटामास्क खोल लिया था, मैंने एड्रेस भी कॉपी कर लिया था। कोई भी रैंडम एड्रेस कॉपी कर लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर आपको एड्रेस, ये जो पहले का एड्रेस है ओके एक्स का, इसको हटा दीजिए। इसको मैंने पेस्ट कर दिया। अब मैं कंफर्म एड्रेस पे क्लिक करता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने कंफर्म किया। अब दोस्तों मेरा जो एड्रेस है वहाँ पर गाइस चेंज हो चुका है, आप लोग देख लीजिए, ठीक है। दोस्तों पहले का एड्रेस हट चुका है, अब ये नया एड्रेस आ चुका है, ठीक है। ये देखो ये नया एड्रेस आ चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपना एड्रेस चेंज कर लेना है और जो भी गाइस आपका विड्रॉल होगा अब इस एड्रेस पे आएगा। पहले का एड्रेस जो आपने डाला है उस पर विड्रॉल नहीं मिलेगा। तो इस बात का हमेशा याद रखना, मतलब मिल भी सकता है लेकिन मैं इसकी गारंटी नहीं लूँगा, कुछ भी हो सकता है। 99% चांस है कि आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ा अपडेट आया हुआ था। दोस्तों यहाँ पर आपके सामने ये सब कुछ, ठीक है। तो आइस को आप लोग अपडेट कर लेना। अगर आपके ऑप्शन आपके सामने ये सब ऑप्शन नहीं आ रहा है, आपके पास जो कि ट्रस्ट वॉलेट का मेटामास्क का ऑप्शन नहीं देखने को मिल रहा है, तो अपडेट कर लेना, वो आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन वैसे भी देखने को मिल जाएगा। तो जैसा कि आप गाइस देख सकते हैं अपडेट यहाँ पर भी आया हुआ है, फिर भी यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो फटाफट जाकर क्या अपडेट कर लेना। बाकी दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए हॉट माइनिंग के ऊपर। हॉट माइनिंग दोस्तों बात करेंगे हम अभी नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों फिलहाल के लिए आप लोग इसको कंप्लीट कर लीजिए और आकर के अपनी लाइव KYC कर लीजिए। Thank you so much.